गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं डॉक्टर लक्ष्मी तिवारी, हिंदी विभाग, Marwari College, Ranchi. बच्चों, मैंने पिछले क्लासेस में आप लोगों को पढ़ा रही थी आ, क्लास एलेवेंथ का हिंदी कोर। हिंदी कोर जो हमारा पाठ्य पुस्तक है आरोह भाग एक, उसमें संकलित कविता घर की याद, जिसके कवि भवानी प्रसाद मिश्र हैं, इसको मैंने पढ़ाया था और उसी का शेष भाग आज मैं पढ़ाऊंगी। तो चलिए हम लोग देखते हैं कविता की पंक्तियां। पिताजी ने कहा होगा, हाय कितना सहा होगा, कहाँ मैं रोता कहाँ हूँ, धीर मैं खोता कहाँ हूँ, हे सजीले हरे सावन, हे कि मेरे पुण्य पावन, तुम बरस लो वे न बरसे, पांचवे को वे न तरसे। यह कव यह पंक्तियाँ, उपयुक्त पंक्तियाँ, जैसा कि मैंने पहले बताया कि घर की याद से है और यह माँ की सांत्वना और पिताजी को धैर्य धारण करने की कल्पना करते हुए कवि भवानी प्रसाद मिश्र ने सावन से खूब बरसने को कहता है, किंतु चाहता है कि उसके पिता अपने पांचवें पुत्र यानी भवानी के लिए दुखी न हो। माँ के सांत्वना भरे शब्दों को सुनकर पिताजी ने कहा होगा कि मैं कहाँ धैर्य खो रहा हूँ, मैं कहाँ रो रहा हूँ। पिताजी ने ऐसा कहते हुए कितना अधिक सहा होगा, अर्थात पिताजी ने अत्यधिक पीड़ा अनुभव की होगी। कवि सावन को कहता है कि धरती को हरा भरा बना दो, यानी धरती को हरा भरा बना देने वाला सुंदर सावन, तुम सबके लिए शुभ कार्य करते हो और तुम शुद्ध शुद्ध हो भी, पवित्र भी हो, इसलिए हमारी इच्छा है, यानी कवि की इच्छा है कि वह खूब बरसे, किंतु पिताजी उसके लिए दुख न मनाए, आंसू न बहाए। उनके चार बेटे उनके पास हैं, वे अपने पांचवें पुत्र के लिए न तरसें। आगे की पंक्तियां हैं, हे सजीले हरे सावन, हे मेरे पुण्य पावन, तुम बरस लो वे न बरसे, पांचवें को वे न तरसे।
मैं मज़े में हूँ सही है, घर नहीं हूँ बस यही है, किंतु यह बस बड़ा बस है, इसी बस से सब विरस है। विरस यानी रसहीन, खुशी नहीं है। विरस का मतलब हुआ बच्चों रस से भरा हुआ नहीं है। कविता के संदर्भ में हम यहाँ देखें तो कहा जाए कि आनंदहीन है, इससे कोई आनंद नहीं मिल रहा है। कवि सावन से अनुरोध कर रहा है कि वह पिताजी को सांत्वना दे और उन्हें संदेश दे कि वह जेल में आराम से है। कवि सावन को समझाते हुए कहता है कि हे सावन, वह उसके पिता को यह समाचार वह सॉरी वह यह समझाए कि वह जेल में आनंद पूर्वक है, उसे यहाँ कोई दुख नहीं है। उसे यदि कोई कष्ट है तो केवल यही कि वह परिजनों के बीच घर में नहीं है, अपने परिवार से सदस्यों से दूर है। यह दुख की बहुत बड़ा दुख है, क्योंकि घर तथा परिवारजनों का अभाव ही सबसे बड़ा अभाव है। वैसे तो बस अत्यंत लघु शब्द है, किंतु इसमें छिपी बात बहुत बड़ी बात है। इसी कारण सारा आनंद, सारी उमंग समाप्त हो जाती है। परिजनों से दूर रहकर जीवन आनंद रहित रूखा लगता है। आगे, किंतु उनसे यह न कहना, उन्हें देते धीर रहना, उन्हें कहना लिख रहा हूँ, उन्हें कहना पढ़ रहा हूँ, काम करता हूँ कि कहना, नाम करता हूँ कि कहना, चाहते हैं लोग कहना, मत करो कुछ शोक कहना। कवि जेल में जीवन व्यतीत कर रहा है। वह सावन को संदेश वाहक बनाकर अपने पिता को संदेश भेज रहा है। वह सावन को समझाते हुए कहता है कि पिता को उसका संदेश देते हुए यह मत कहना कि भवानी जेल में दुखी और निराश है, बल्कि उन्हें धैर्य देते हुए कहना कि वह जेल में लिख पढ़ रहा है, वह जेल में काम करता है और अपने पिता का नाम कर रहा है। अर्थात उन्हें धैर्य देते हुए संदेश देना कि भवानी जेल में ठीक है, वह जेल में लेखन कार्य में व्यस्त है। उनसे कहना कि वह यहाँ भी कार्य कर रहा है। कवि कहता है कि हे सावन, तुम मेरे यह पिता को संदेश देना कि भवानी वहाँ भी कार्य कर रहा है, अपने पिता का नाम को ऊँचा कर रहा है। यह जेल में भी लोग उसे चाहने लगे हैं। वह चाहता है कि उसके पिता उसे याद करके दुखी न हो।
भाव यानी कवि का कहने का तात्पर्य यह है कि पिताजी को किसी ऐसा बात का पता नहीं चलना चाहिए कि वे अपने पांचवें पुत्र के लिए दुखी हों। आगे, और कहना मस्त हूँ मैं, कातने में व्यस्त हूँ मैं, वजन सत्तर सेर मेरा और भोजन ढेर मेरा। कूदता हूँ, खेलता हूँ, दुख डट कर झेलता हूँ, और कहना मस्त हूँ मैं, यूँ न कहना अस्त हूँ मैं। कवि अपने संदेशवाहक सावन को समझा रहा है कि उसे पिताजी को क्या क्या संदेश देना है। वह कहता है कि वह घर जाकर उसके पिताजी को यह संदेश दे कि उनका बेटा जेल में एकदम मस्त और बेफिक्र है, उसे किसी बात की चिंता नहीं है। वह जेल में चरखा काटने में व्यस्त है। वह ढेर सारा खाना खाता है, इसके कारण उसका वजन भी सत्तर किलो हो गया है। उन्हें यह भी संदेश देना कि भवानी जेल में खेलता है, कूदता है और व्यायाम भी करता है। उनका कहना, उनसे कहना कि वह जेल में मस्त है, वे उसके संबंध में चिंता न करें। परंतु हे सावन, उन्हें यह मत कहना कि वह जेल में बुझा हुआ अर्थात जीवन के प्रति निराश है। वह दुखों को अपने दुखों को अपने से दूर रखता है। आगे की पंक्तियां देखें। हाय रे ऐसा न कहना है कि जैसा है कि जो वैसा न कहना, कह न देना जागता हूँ, आदमी से भागता हूँ। कह न देना मौन हूँ मैं, खुद न समझूं कौन हूँ मैं, देखना कुछ बक न देना, उन्हें कोई शक न देना। कवि सावन से अनुरोध कर रहा है कि वह जेल की वास्तविकता से वास्तविकता से संबंधित उसके परिवार वालों को कुछ न कहे कि उनके उन्हें शक हो जाए। कवि उसे समझाता हुआ कहता है, तुम ऐसा न कहना जैसा कि दिखाई दे रहा है। गलती से भी यह न कह देना कि वह जेल में चिंता और भय के कारण रात भर जागता रहता है। निराशा के कारण उसे नींद नहीं आती। वह जागकर आदमी की परछाई से दूर भागता है। यह मत कहना कि वह चुप रहने लगा है।
वह यहाँ आकर अपनी सूद बूझ ही भी भूल गया है। कवि बादलों को सावधान करता है कि वे कुछ उल्टा सीधा संदेश न दे ताकि उसके पिता को कोई संदेह हो जाए। बादल असावधानीवश ऐसे शब्द मुख से न निकाल देना, अर्थात पिताजी को संदेश देते समय सावधान रहे ताकि उन्हें किसी प्रकार का संदेह नहीं हो। यहाँ कवि सावन को सावधान होकर संदेश देने के लिए कहता है। वह उसे निर्देश देता है कि पिताजी के सामने कोई भी ऐसा ऐसा वैसा बात न कह दे जिससे कि पिताजी को संदेह हो जाए। अपने पिताजी से अपनी वास्तविक स्थिति कवि छिपाना चाहता है। तो बच्चों, ये कविता हमारा यहाँ समाप्त होता है। धन्यवाद।